वल्लभ और वनदेवी। किसी गांव में वल्लभ नाम का एक लकड़हारा रहता था। एक दिन मुँह अंधेरे ही अपनी कुल्हाड़ी कंधे पर रखकर वह जंगल जाने के लिए निकला ही था कि उसकी पत्नी ने उसे बुलाकर कहा, सुनो जी, कल हमारी बेटी की जन्मगांठ है। हर दिन से आज ज़रा जल्दी लकड़ी काट कर हाट में बेच देना, कुछ ज़्यादा रुपये हाथ आएंगे। अब तक अपनी बेटी की वर्षगांठ हम हमने यूं ही मनाई। इस बार आसपास के लोगों को बुलाकर धूमधाम से उसका जन्मदिन मनाएंगे। ना मत कहना, मैं शाम को तुम्हारी प्रतीक्षा करती रहूँगी। स्वीकृति सूचक सिर हिलाकर वल्लभ जंगल की ओर चल पड़ा। लेकिन दुर्भाग्य से दोपहर तक सारा जंगल छानने पर भी हर रोज के जितनी लकड़ियाँ जुटाता था उतना भी जुटा नहीं पाया। ज़्यादा लकड़ी की बात ही दूर। वह बहुत निराश हुआ। अपनी पत्नी की कही सारी बातें उसे याद आई। अब बेटी की बरसगांठ कैसे धूमधाम से मना सकेंगे? अब बीवी से कहूँ तो क्या कहूँ? शाम होने को हुई। तब खींचकर उसने समीप के ही एक हरे भरे वृक्ष पर कुल्हाड़ी उठाई। दूसरे ही क्षण उसकी आंखें चकाचौंध करती हुई एक वनदेवी ने प्रत्यक्ष होकर उससे पूछा, अरे बेटे, जरा रुक कर जाओ तो। जंगल के इस एकमात्र चंदन वृक्ष को काट रहे हो, भला तुम्हें क्या कोई दूसरा सूखा पेड़ नहीं मिला? हड़बड़ाकर वल्लभ बोला, आज की हालत में मेरे लिए सब पेड़ एक बराबर ही है। कल मेरी बेटी की बरसगांठ है। इस अवसर पर उसे एक तोते का खिलौना चाहिए। लकड़ी काटना तो मेरा पेशा ही है, ना काटूं तो क्या खाऊंगा? तो मैं तुम्हारी बेटी के लिए खिलौने वाले तोते के बदले बोलने वाला असली तोता दूंगी, मगर इस चंदन वृक्ष को नहीं काटो। यह कहकर वनदेवी ने तालियां बजाई। तत्काल कहीं से एक पंचरंगा तोता आकर वनदेवी के कंधे पर बैठ गया। झूमकर वनदेवी ने उसे वल्लभ के हाथ सौंप दिया। तोते की ओर शंका भरी दृष्टि डालकर वल्लभ ने पूछा, क्या सचमुच यह तोता बोल सकता है? वनदेवी के कहने के बाद भी तुम अगर संदेह करो तो तुम्हारी आंखें फूट जाएगी, तोते ने सावधान किया। इसके बाद रास्ते में तोते की बातें सुनाता हुआ लकड़हारा खुशी खुशी घर पहुंचा। उस समय वल्लभ की बेटी तोते वाले खिलौने के लिए राह लगाए माँ के पास जिद कर रही थी। अच्छे बच्चे शोर नहीं करते, मैं आ गया हूँ ना, अब हम दोनों मिलकर खेलेंगे, ठीक है ना? वल्लभ के हाथ का तोता बोल उठा। बोलने वाले उस तोते को देख वल्लभ की पत्नी और बेटी आश्चर्य में आ गई। पल भर में ही तोते और बच्ची में खासी अच्छी दोस्ती हो गई। तोते ने उसे कई कहानियाँ सुनाई।
सोते समय लड़की ने तोते को अपनी बगल में ही सुला दिया। वल्लभ से सारा वृत्तांत सुनकर पत्नी ने कहा, वनदेवी की कृपा से अब तुम्हें लकड़ी काटने की मेहनत करने की कोई ज़रूरत नहीं रही। इस तोते को किसी चौराहे पर ले जाओ और वहाँ इससे बात कराना चाहने वालों से एक एक रुपया वसूल करो, तब तो क्या सोने की वर्षा हो जाएगी। वनदेवी से प्राप्त तोते की मदद से इस प्रकार धन कमाना वल्लभ को कतई पसंद न था। फिर भी पत्नी के आगे उसकी एक ना चलती थी। उसके झगड़ालूपन से वह डरता था, इसलिए उसने उसकी बात मान ली। दूसरे दिन तोते के साथ खेलने के लिए जिद करने वाली बेटी को कमरे में बंद करके वल्लभ की पत्नी ने तोते को उसके हाथ धर दिया। फिर क्या, कुछ ही क्षणों में बोलने वाले तोते का समाचार सारे गांव में फैल गया। लोग वल्लभ को घेरे इकट्ठे हो गए। उसी समय वहाँ का राजा आखेट के बाद राजधानी लौटते हुए वहाँ पहुँच गया। भीड़ देखकर राजा ने एक सिपाही को भीड़ जमा होने का कारण जान लेने के लिए भेज दिया। सिपाही ने लौटकर बोलने वाले तोते का समाचार राजा को सुनाया। यह खबर सुन राजा क्रोध में आ गया और उसने अपने सिपाहियों को आदेश दिया, वह दुष्ट आदमी ऐसे अनोखे तोते को अपने पास रखने की हिम्मत कैसे करता है? उसे तो वह चीज़ मेरी भेंट में लानी चाहिए थी। तुम लोग अभी जाकर उसे छह कोड़े लगाकर तोता मेरे पास ले आओ। आदेशानुसार सिपाही वल्लभ को छह कोड़े लगाकर उससे तोता छीन ले गए। बेचारा वल्लभ किसी प्रकार उठते गिरते घर पहुंचा। उसके फिर स्वस्थ होने में एक पखवाड़ा लगा। इसके बाद एक दिन पत्नी ने वल्लभ के हाथ कुल्हाड़ी देकर हिम्मत बांधते हुए कहा, सुनो, तुम्हें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। तुम जंगल में जाकर फिर उस चंदन वृक्ष को काटने का अभिनय करो। उस भोली वनदेवी की कृपा है हम पर। उसके प्रत्यक्ष होते ही कहो कि आज मेरी पत्नी की सालगिरह है, सात लड़ियों वाला चंद्रहार चाहिए। वल्लभ तो अपनी पत्नी के डर से थर थर कांपता था। वह उसका कोई प्रतिवाद नहीं किया। अनिच्छा से ही वह जंगल में गया और चंदन वृक्ष पर उसने कुल्हाड़ी उठाई। तत्काल फिर से वनदेवी साक्षात हो गई। लकड़हारे ने उसके समक्ष पत्नी की कही बात दोहराई। वनदेवी ने हवा में हाथ लहराया और चमचम चमकाने वाला सात लड़ियों वाला चंद्रहार उसके हाथ में आया। वह हार उसने वल्लभ के हा, हाथ सौंप दिया। वल्लभ ने उसे घर जाकर पत्नी को दे दिया। वल्लभ की पत्नी की खुशी से फुला न समाई और गली में हार पहनकर वह आसपास के घरों में जाकर अपनी सखियों को दिखा आई।
एक चोर को इस हार का समाचार मिला और आधी रात के समय वह वल्लभ के घर घुस आया। पत्नी के गले का हार वह खींच कर ले भागा। खींचातानी में वल्लभ की पत्नी के गले में जो चोट आई उससे रात भर वह रोती रही। सवेरा होते ही वल्लभ की पत्नी ने अपने पति से कहा, अजी सुनो तो, बोलने वाला तोता और चंद्रहार हमारे लिए अनुकूल नहीं लगते। हमें अगर जल्दी ही धनवान बनना है तो एक उपाय है। आज तुम अपनी खुद की वर्षगांठ कहकर वनदेवी से कहो कि तुम्हें कोई व्यापार शुरू करना है, इसके लिए एक बोरे भर सोने की आवश्यकता है। उन स्वर्ण मुद्राओं को लेकर हम किसी शहर में एक सुंदर भवन बनवाकर उसमें रहेंगे और वही कोई व्यापार धंधा शुरू करेंगे। इस झोंपड़े में अब एक पल भी गुजारना मुझे अच्छा नहीं लगता। इस बार भी वल्लभ ने जंगल में जाकर अपनी पत्नी की कही बातें दोहराई। वनदेवी ने वृक्ष की ओर हाथ हिलाया और उसकी शाखाएं हिलने लगी। उनमें से स्वर्ण मुद्राएं से भरा एक बोरा नीचे गिर पड़ा। बड़ी मुश्किल से उस बोरे को उठाए वल्लभ घर की ओर चल पड़ा। रास्ते में दो राजभटों से उसकी मुलाकात हुई। पहले तो उन्हें देखकर ही वह घबरा गया। वल्लभ की घबराहट भांप कर भट्टों ने उसकी ओर शंका भरी दृष्टि से देखते हुए पूछा, बताओ बोरे में क्या है? कांपते स्वर में वल्लभ कहा उठा, रीठे है, रीठे। भट्टों ने बोरा खोलकर देखा तो उन्हें बोरे में चमकती हुई स्वर्ण मुद्राएं भरी हुई दिखाई दी। उन राजसेवकों ने सोचा कि यह कोई बड़ा डाकू है और वे उसे खींचकर राजा के पास ले गए। वल्लभ की कैफियत सुने बिना ही राजा ने कह दिया, एक डाकू की बातों पर विश्वास करने वाला मैं कोई मूर्ख नहीं हूँ। एक ही डाके में बोरे भर मुद्राएं लूट पाने वाले तुम ज़रूर कोई पहुँचे हुए कुशल डाकू हो। चाहो जो हो, तुम्हारे कारण आज हमारा खजाना भर गया है, इसलिए मैं तुम्हें हल्की सजा मात्र दे रहा हूँ। इतना कहकर उस मूर्ख राजा ने अपने बेटों से कहा कि वल्लभ को दस कोड़ों लगाकर एक महीने कारागार में डाल दिया गया। सजा समाप्त करने पर वल्लभ घर लौट गया। उसकी पत्नी ने जंग लगी कुल्हाड़ी हाथ में देते हुए इस बार कहा, सुनो, मेरी बातों को सावधानी से सुनो। कल हमारी बेटी की बरसगांठ है। वनदेवी से कोई कीमती उपहार ले आओ। मगर इस बार वल्लभ जंगल तो पहुंचा, लेकिन वह चंदन वृक्ष के पास भी नहीं फटका। दूसरी दिशा में जाकर हमेशा से कुछ ज़्यादा सूखी लकड़ियां उसने काटी। उनको बाजार में बेचकर घर के लिए कुछ सामान खरीदा और एक खिलौना तोता खरीदकर घर लौटा। वल्लभ की पत्नी बड़ी व्यग्रता से उसकी प्रतीक्षा कर रही थी। वल्लभ को देख नाराजगी से उसने पूछा, खिलौने वाला तोता क्यों ले आए हो? वनदेवी ने क्या कहा इस बार? वल्लभ ने बड़ी शांतिपूर्वक उत्तर दिया, इधर कुछ दिन पहले जो आंधी तूफान उठा था ना, उसमें वह चंदन का पेड़ जड़ सहित उखड़ गया। वनदेवी मुझे कहीं दिखाई भी नहीं दी। अच्छा, जाने भी दो। उस माता ने हमारी उपजीविका के लिए इतनी भारी वन संपदा जो भर रखी है, उसी से हम सुखपूर्वक अपनी ज़िंदगी काट सकते हैं ना।